राहुल गांधी मार्च से अभी-अभी लैंड किए हैं। ये बयान देने वाली हिमाचल प्रदेश के मंडी से भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा प्रत्याशी kangana ranaut ने दिया था और अब kangana ranaut स्वयं ट्रोलिंग का पात्र बन चुकी है। उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान इतने बड़े-बड़े दावे कर दिए हैं जिसको सुनकर आपको ऐसा लगेगा कि वो किसी दूसरे ग्रह से नहीं बल्कि किसी दूसरे ब्रह्मांड से ही आई है। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मेघा हिंदुस्तानी और आप देख रहे हैं The News Launcher. आपको बता दूं कि टाइम्स now के एक समिट में kangana ranaut ने एक ऐसा इंटरव्यू दिया, एक ऐसा इंटरव्यू दिया कि जिसमें उन्होंने इतनी लंबी लंबी फैक्ट्स जो कि बिल्कुल गलत सलत थे, ऐसी ऐसी बातें, ऐसे ऐसे दावे ठोक दिए कि सचमुच इंटरव्यू लेने वाली नविका कुमार भी सोच रही होंगी कि यार किसको ही बुला लिया। मैं बात कर रही हूं कि kangana ranaut ने कैसे दावे किए हैं वो मैं आपको बता दूं। kangana ranaut ने इंटरव्यू देते वक्त कहा कि जो लोग जेल में मौजूद थे, जो जेल में बैठकर टीवी देखा करते थे, उन्हें प्रधानमंत्री बना दिया गया। अब कंगना जी का जो फैक्ट्स है वो कितना गलत है वो भी मैं आपको बता दूं। जेल में बैठकर टीवी देखना, कहां से देखे टीवी? अब मैं आपको बता दूं दोस्तों कि टीवी का प्रसारण जो भारत में दिल्ली से हुआ वो 1959 में हुआ है। तो ऐसे में ये बात कितनी ज्यादा सही है कि जेल में बैठकर जो लोग टीवी देख रहे थे उन्हें प्रधानमंत्री बना दिया गया। और उसके बाद वो कहती है कि देश के पहले प्रधानमंत्री Subhash Chandra Bose, क्या Subhash Chandra Bose देश के पहले प्रधानमंत्री थे? kangana ranaut ने तो अपने व्हाट्सएप ज्ञान का इतना प्रमाण दिया जिससे आप भी दंग रह जाएंगे। kangana ranaut कहती है कि पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल और शास्त्री, ये दोनों ही राइट विंग एक्सट्रीमिस्ट थे, यानी कि इनकी विचारधारा जो है वो राइट विंग की थी। तो उनको बता दूं, अगर कंगना जी को ये बात नहीं पता है तो उनको मैं बता दूं कि दरअसल सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ही आरएसएस पर प्रतिबंध लगाया था। तो जब आरएसएस पर प्रतिबंध लगाने वाले पटेल ही थे तो कहां से वो राइट एक्सट्रीमिस्ट थे? इसके बाद कंगना यही नहीं थमती है, वो और भी बातें करती और भी दावे करती है। वो कहती है कि 2014 में आजादी, असल आजादी जो है वो 2014 में मिली थी और ये बयान वो पहली बार नहीं दे रही है। इससे पहले भी नविका कुमार को ही इंटरव्यू देते वक्त उन्होंने बात कही कि असल आजादी तो 2014 के बाद मिली थी, लेकिन अब तो उन्होंने हद ही कर दी। kangana ranaut इस इंटरव्यू में कहती है कि असल आजादी 2014 के बाद इसीलिए मिली क्योंकि अंग्रेजों के समय हम विचारधारा के गुलाम थे। तो क्या kangana ranaut भूल गई कि जब हम गुलाम थे तो केवल विचारधारा के ही नहीं, शारीरिक रूप से तमाम पहलुओं से हम गुलाम थे। kangana ranaut उल्टा सवाल पूछती है कि क्या हमें जेलों में कैद करके रखा गया। लगता है kangana ranaut वो सभी तमाम फ्रीडम फाइटर्स, स्वतंत्रता सेनानी को भूल गए जिनको जबरन तमाम पत्रकारों को, तमाम उन लोगों को जिन्होंने देश के लिए आवाज उठाई, उन्हें किस प्रकार से सलूक किया जाता था, उनके साथ किस प्रकार का व्यवहार किया जाता था अंग्रेजों के द्वारा, वो तमाम चीजें kangana ranaut भूल गई। और इसीलिए इतना ज्यादा वो भारतीय जनता पार्टी या मोदी प्रेम में इतना ज्यादा लीन हो चुकी है, इतनी अंधभक्त हो चुकी है कि उन्हें ये लगता है कि 2014 में ही असल आजादी प्राप्त हुई। और इतना ही नहीं, वो थमी नहीं, अपनी बातों को, बयानों को इतना जस्टिफाई करने लगी कि जिस प्रकार से सुप्रिया श्रीनेत के अकाउंट से जो एक पोस्ट हुआ था, जिसको लेकर सुप्रिया श्रीनेत ने बकायदा बयान दिया था कि उनके सोशल मीडिया अकाउंट को हैक कर लिया गया था और इस प्रकार की पोस्ट आपत्तिजनक पोस्ट हुई थी। अब इसको लेकर जब kangana ranaut से सवाल पूछा गया कि आप इस पर क्या कहेंगे, क्योंकि विरोधाभास तो आप में ही है, आपने ही एक्ट्रेस उर्मिला को लेकर बयान दिया था कि वो सॉफ्ट पॉर्न एक्टर है। अब सुनिए, kangana ranaut ने इसमें भी विरोधाभास दिखाया और इतनी ज्यादा जस्टिफिकेशन देने लग गई कि उन्होंने kangana ranaut अपने ही बातों में फंसते हुए नजर आई। वो कहती है पॉर्न स्टार होना तो कोई गलत बात नहीं है, ये एक प्रोफेशन है और ब्ला ब्ला जो भी उन्होंने बात कही। तो जब आपको ये चीज प्रोफेशन ही लग रही है तो फिर जब सुप्रिया श्रीनेत ने आपको कोई शब्द कह दिया या उसका आपने जो मायने निकाले, फिर वो भी इस लिहाज से गलत नहीं है, वो भी प्रोफेशन है। अब इतना विरोधाभास उनकी बातों में था कि जब भारतीय जनता पार्टी आपने क्यों ज्वाइन किया, इसको लेकर सवाल पूछा गया तो 10 सेकंड का ब्रेक लिया उन्होंने। मतलब जिस पार्टी ने आपको टिकट दी, जिस पार्टी के प्रति आपकी इतनी श्रद्धा है, अपार श्रद्धा है, उस पार्टी को आपने क्यों ज्वाइन किया, इसको, इस सवाल का जवाब देने के लिए आपने 10 सेकंड लगा दिए कि मोदी जी के प्रशंसा में कौन-कौन से शब्द निकाले जाए। ऐसा गंभीर और ऐसा चिंताजनक प्रश्न तो था नहीं। सोचना तो आपको तब चाहिए जब आप subhas chandra bose को पहला प्रधानमंत्री बता रही हैं, जब आप कह रही हैं कि जेल के अंदर टीवी में बै-, जेल के अंदर जो लोग टीवी देखते थे उन्हें प्रधानमंत्री बना दिया गया। सोचना तो आपको तब चाहिए जब आप ये दावा करती है कि पटेल और शास्त्री राइट विंग के पॉलिटिशियंस थे। सोचना तो आपको तब चाहिए जब आप कहती हैं कि 2014 में असल आजादी प्राप्त हुई। क्या इन सभी पहलू, क्या इन सभी प्रश्नों का उत्तर देते समय आपने कुछ भी नहीं विचारा? और तो और kangana ranaut ने नेपोटिज्म को लेकर भी एक विरोधाभास दावा कर दिया, बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस में लगातार देखने को मिलता है कि परिवारवाद चल रहा है। अब नविका कुमार ने इससे संबंधित प्रश्न पूछ लिया कि ये तो भारतीय जनता पार्टी में भी देखने को मिलता है। तो इस पर नितिन गडकरी जी को याद करके पूरा क्वेश्चन का आंसर डाइल्यूट करने का कोशिश करती है kangana ranaut, लेकिन फिर भी कोई सेटिस्फैक्ट्री, संतोषजनक उत्तर जो है उनकी ओर से प्राप्त नहीं होता है। और तो और वो कहती है कि वो ऑपोजिशन से घबराई हुई है, मतलब उनको अनकंफर्टेबल फील होता है। क्या ये बड़ा स्टेटमेंट नहीं है? क्या ये कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट नहीं है कि आप देश के विपक्ष के नेताओं के समक्ष आप कह रही हैं कि अगर मुझे कहीं पर भी विपक्षियों के साथ बिठाया जाता है तो मुझे बहुत ही ज्यादा अनकंफर्टेबल महसूस होगा? मतलब आप देश के विपक्ष के बड़े-बड़े दिग्गज नेताओं को आप कह रही हैं कि आपको असहज महसूस होगा? क्या ये बयान और इस प्रकार का, इस प्रकार की मानसिकता और शब्दों का प्रयोग करना कहां तक जायज है? जरा सोचिए कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का ज्ञान कितना अधिक है, ये व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी कितनी सुचारू रूप से चल रही है और इसके ज्ञान लेने वाले भी लोग तमाम दावे कर देते हैं। ना इन्हें पता होता है, ना इन्हें ज्ञान होता है कि कौन सा नेता किस वक्त किस पार्टी का था, किस विचारधारा का था, भारत में टेक्नोलॉजी कब आई, किस वर्ष आई, कम से कम डेटा तो जो है उसे चेक करके बात बोलिए। आप एक इंटरव्यू में बैठी है और अब भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी है। अब आपको बता दूं दोस्तों कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से तो kangana ranaut है, अब उनके खिलाफ कांग्रेस की हालांकि अभी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन चंडीगढ़ के कॉन्फ्रेंस में ये उन पर प्रतिभा सिंह जो है, जो मौजूदा सांसद है मंडी से, उनके नाम पर मोहर लग गई है और इसको लेकर कांग्रेस के दिग्गज नेताओं ने भी इस बात की पुष्टि की है। हालांकि मैं फिर बता दूं कि कांग्रेस की तरफ से अभी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। तो दोस्तों सवाल ये उठता है, और ये भी आपको बता दूं कि प्रतिभा सिंह के बेटे विक्रमादित्य ने भी kangana ranaut से एक सवाल पूछा था, लोगों को जगाने का प्रयास किया था कि अगर आप अपनी समस्या लेकर kangana ranaut के पास जाते हैं तो कंगना तो मुंबई में रहेंगी, तो हिमाचल के लोगों की समस्या कैसे सुलझेंगी। और अक्सर देखा गया है, आप चाहे गुरदासपुर पठानकोट में देख लीजिए कि किस प्रकार से सनी देओल को जो है बकायदा चुना जाता है, लेकिन फिर वो दिखाई नहीं देते। और ऐसे तमाम उदाहरण हैं भारतीय राजनीति में, जब आप एक ऐसे कैंडिडेट को सामने ले आते हैं जो किसी फील्ड विशेष से जुड़ा हो, और इस पर कोई आपत्ति नहीं है और ना ये कोई गैर कानूनी है, लेकिन एक ऐसा प्रत्याशी, एक ऐसा व्यक्ति को आप प्रत्याशी बना रहे हैं जिसको राजनीति की समझ नहीं, राजनीति समझ छोड़िए, वो बार-बार तो कंगना खुद ही कह रही थी कि वो पॉलिटिकली डिस्कनेक्ट है, डिस्कनेक्ट है। हर इंटरव्यू में वो कह रही थी, इंटरव्यू में लगातार कह रही थी कि मुझे पॉलिटिकली उतना ज्ञान नहीं है, लेकिन फिर भी वो राहुल गांधी को कह रही है कि उनको एक, उनको अवार्ड नहीं दिया जाता है, तो राहुल गांधी कहते हैं कि मुझे नहीं दिया अवार्ड, मुझे नहीं दिया अवार्ड, एक बाकायदा एक नाटकीय तरीके से कह रही थी। और इसको लेकर नाविका कुमार ने भी पूछा कि आप कौन से अवार्ड की बात कर रहे हैं, मतलब राहुल गांधी को कौन सा अवार्ड मिला, किस किस किसका जिक्र कर रहे हैं, किस रेलेवेंस में ये बातें कह रही है? अब kangana ranaut ने सोचा शायद मैं अपनी बातों में फंस गई, तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, राहुल गांधी भी रिलेवेंट बातें करते हैं। अरे कंगना का इंटरव्यू हो रहा है, आपको अपने जवाब देने हैं। इस इंटरव्यू में अगर इस पूरे इंटरव्यू में Narendra Modi या भारतीय जनता पार्टी की तारीफ होती तब भी समझ आता कि आपको किसी पार्टी ने टिकट दिया है, आप उसकी प्रशंसा कर रहे हैं। लेकिन पूरे इंटरव्यू में आपने लगातार राहुल गांधी, विपक्ष और तमाम लोगों की ही बात कही ना अपने लोगों को, क्योंकि एक इंटरव्यू में लोग आपसे सुनना चाहते हैं कि आप क्या सोचती हैं और आप एक प्रत्याशी हैं तो आपको अपने लोगों के बारे में बताना चाहिए कि आप लोगों को किस तरीके से संतुष्ट करेंगे, आप किस प्रकार से अगर सांसद बन जाती है तो लोगों के हित में कैसे कार्य करेंगी। आप कह रहे हैं कि आपको ऑपोजिशन से अनकंफर्टेबल फील होता है, ये लोग कौन हैं? राहुल गांधी जो है वो तो नेपो किड है, प्रियंका गांधी वाड्रा को जबरदस्ती पॉलिटिक्स में लाया गया है, उनका तो मन ही नहीं है। ये तमाम बातें आप कर रही हैं, चलिए छोड़िए, ये बातें तो आपकी विचारधारा, आपके खुद की पर्सनल ओपिनियन भी हो सकता है, लेकिन जो आप इनएक्यूरेट फैक्ट्स प्रेजेंट कर रही हैं, कुछ भी कह रही हैं, क्या इंटरव्यू देखने वाला शख्स उसे ये नहीं लगेगा कि क्या ये होनी चाहिए प्रत्याशी, क्या ये सांसद होना चाहिए, क्या हम इन्हें वोट देंगे? जिन्हें राजनीतिक समझ तो छोड़िए, आंकड़े तक मालूम नहीं है, आंकड़े भी छोड़िए, जो छठी सातवीं कक्षा के बच्चे तक को पता होता है वह बात भी नहीं पता। वो कहती है कि पटेल को प्रधानमंत्री इसीलिए नहीं बनाया गया क्योंकि उनको अंग्रेजी नहीं आती थी। मतलब सरदार वल्लभ भाई पटेल लंदन से पढ़ाई उन्होंने की है, उनके ही क्वालिफिकेशन पर सवाल उठा दिए। अगर आपको अपने आप को साबित करना है, अपने पार्टी को साबित करना है, तो आप अपने, अपने तरीके से अपने ओपिनियन को प्रेजेंट कीजिए, ना कि किसी के बारे में कुछ भी अनर्गल बात छोड़िए, इनएक्यूरेट बात, जिसका जो, जो तथ्य गलत है आप उसे बता रही हैं। तो अब आप पे है लोग। दोस्तों अब ये आप पर है, आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने kangana ranaut का जो इंटरव्यू है वो देखा कि नहीं, और देखा तो आपको क्या लगा, किस प्रकार के लोग लगता है असेंबली में बैठने लायक है जो इस प्रकार की विवादास्पद बातें कहते हैं, गलत तथ्य रखते हैं। कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया मुझे दीजिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, मैं मिलती हूं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।